मेरे पास काफ़ी टाइम से कमेंट्स आ रहे थे कि भाई कोई लोगों के ऊपर वेबसाइट बताओ। कैनवा के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा और उससे रिलेटेड काफ़ी लोगों ने वीडियोस भी बना रखे हैं और इनफैक्ट आप में से काफ़ी लोग उसे यूज़ भी करते होंगे। पर ये वीडियो मैं कैनवा से रिलेटेड नहीं बताऊंगा, आपको दो ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जहां से आप फ्री में लोगो क्रिएट कर सकते हैं। भले आपका YouTube का चैनल है, आपकी वेबसाइट है या किसी क्लाइंट के लिए आप लोगो क्रिएट करना चाहते हैं तो इन दोनों वेबसाइट से बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। वो कौन सी दोनों वेबसाइट है, उसको कैसे यूज़ करना है, यही मैं आज के वीडियो में बताऊंगा। पर उससे पहले हमेशा की तरह मैं एक बात बोलूँगा, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें। मैं हूं vedant और welcome है आपका techno vedant चैनल में। अब मैं आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर लेके चलता हूं। सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और वहां पर लिखना है आपने डिज़ाइन ईवो। आप ये जो फर्स्ट लिंक देख रहे हैं इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, डायरेक्ट आप इस वेबसाइट में आ जाएंगे। अगर आप इस वेबसाइट के फीचर्स देखना चाहते हैं तो पेज को नीचे करके देख सकते हैं, नहीं तो मेक अ फ्री लोगो के ऊपर आपने क्लिक करना है और डायरेक्ट आप इस पेज में आ जाएंगे। अब यहाँ से फ्रेंड्स आप देखेंगे लेफ्ट साइड में कैटेगरीज आ रही है, आपकी कौन सी निश है आपको वो सिलेक्ट करना है। मेरी निश टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, हो सकता है आपकी sport, fitness, business, art, entertainment कुछ भी हो सकता है। यहाँ से आपने उस निश को सिलेक्ट करना है। यहाँ से मैंने अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट करा। अब आप देखेंगे मेरे पास रेडीमेड टेम्पलेट्स आ चुके हैं। यहाँ से आपको जो भी लोगो पसंद आ रहा है आप उसके ऊपर पॉइंटर ले जाएंगे। यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलेगी, प्रीव्यू, कस्टमाइज। तो कस्टमाइज के ऊपर आपने क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ ऊपर एक आइकन बना है, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप देखेंगे लेफ्ट साइड में आइकन की ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको अच्छे खासे आइकन्स मिल जाएंगे, नहीं तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। अब आप देखेंगे टेक्स्ट से रिलेटेड जितने भी आइकन्स हैं वो मेरे पास यहाँ पे शो कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल आपको ये वाला आइकन पसंद नहीं आ रहा है, यहाँ से आप इसको क्लिक करेंगे और उसके बाद कॉर्नर में आप डिलीट का बटन देख रहे हैं, इसको आप डिलीट कर देंगे। अगर आपको ये बॉर्डर चाहिए तो इसको रखें, नहीं तो आप इसको भी डिलीट कर दें। यहाँ से एग्जाम्पल के लिए मैंने इस वाले आइकन को सिलेक्ट करा, ड्रैग करके मैं थोड़ा सा ऊपर लेके जाऊंगा और आप ये जो कॉर्नर में 4 डॉट्स देख रहे हैं यहाँ से आपने पॉइंटर को ले जाना है, होल्ड करके ड्रैग करना है और इसके साइज़ को आप इंक्रीज़ कर देंगे। इंक्रीज़ करने के बाद अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसके कलर को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी ऑप्शंस मिल जाएगी और सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ग्रेडियंट कलर मिलेंगे, मतलब डबल शेड में आपको कलर मिलेंगे। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो ज़रूर यूज़ करें। मैं आपको सिर्फ एक ये डेमो पर्पज़ के लिए दिखा रहा हूँ, आप अपनी क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंगली डिज़ाइन करें। अब नीचे फ्रेंड्स आप देखेंगे टेक्स्ट लिखा हुआ है और यहाँ ऑप्शन आ रही है टेक्स्ट की, इस पर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको जो भी फॉन्ट अच्छा लग रहा है उस फॉन्ट को आपने यहाँ से सिलेक्ट करना है। फॉन्ट के कलर को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसके कलर को चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद अगर आप यहाँ पे कुछ एडिट करना चाहते हैं तो डबल क्लिक करेंगे और आप देखेंगे ये सिलेक्ट हो गया।
यहाँ से आप इसे ड्रैग करके ले जाएंगे और जो भी आपका नाम है वो नाम आप यहाँ टाइप करेंगे। साइज़ को छोटा बड़ा करना है तो फ्रेंड्स यहाँ से आप साइज़ को थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। और भी आपको फीचर्स मिलेंगे, बोल्ड, इटैलिक, अगर आपको कैपिटल करना है, स्मॉल करना है, वो भी आप कर सकते हैं। इधर कोई इफेक्ट देना चाहते हैं, आउटलाइन देना चाहते हैं तो यहाँ से आप वो चीज़ें कर सकते हैं। शेडो देना चाहते हैं तो इसको आप यूज़ करें। उसके बाद ये थर्ड ऑप्शन है, यहाँ से आप स्पेस कितना देना चाहते हैं, लाइन की हाइट कितनी होनी चाहिए, कर्व कितना होना चाहिए, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। इसी तरह से आप स्लोगन को भी चेंज कर सकते हैं, उसके कलर को, फॉन्ट को, साइज़ को, बोल्ड, इटैलिक जैसे भी करना चाहते हैं आप बहुत ईजिली कर सकते हैं। अब नीचे ऑप्शन आ रही है शेप्स की। क्या आप इसके अंदर कोई शेप देना चाहते हैं? फॉर एग्जांपल मैंने इसको सिलेक्ट करा और यहाँ से मैं चाहता हूँ कि अपने पूरे थंबनेल में एक शेप दे दूँ, तो यहाँ से आप उस तरह की शेप डिज़ाइन कर सकते हैं अगर आप देना चाहते हैं तो, नहीं तो आप इसको यहाँ से इग्नोर करें। और भी काफ़ी सारी चीज़ें फ्रेंड्स यहाँ से आपको मिल जाएगी। आप अपने लोगों के सेंटर को भी यहाँ से डिज़ाइन कर सकते हैं। सेंटर मतलब अगर आपको ये वाला आइकन पसंद नहीं आ रहा तो यहाँ से आप इसे डिलीट करें और उसके बाद आप इसको सिलेक्ट करें। ये एजुकेशन पर्पज़ से रिलेटेड एक आइकन है। यहाँ सेंटर में अगर आप टेक्स्ट देना चाहते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ से आप अपने फॉन्ट को सबसे पहले सिलेक्ट करें। उसके बाद इधर डबल क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे लिख दिया टीवी और इसके कलर को मैं कर दूंगा वाइट और इसको मैं ड्रैग करके ले जाऊंगा सेंटर में और यहाँ से आप इसके साइज़ को ड्रैग करके इंक्रीज़ कर सकते हैं। अब लास्ट ऑप्शन आ रही है बैकग्राउंड की। यहाँ से क्या आप अपने बैकग्राउंड को ट्रांसपेरेंट मतलब PNG format में रहने देना चाहते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट आप देखेंगे ये इसके ऊपर टिक है, इसको आप टिक ही रहने दें। अगर आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड में कोई अच्छा इफेक्ट आ जाए, यहाँ पे आपको सॉलिड कलर्स भी मिलेंगे और ग्रेडियंट कलर्स भी। सॉलिड कलर में एक सिंगल कलर होगा जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। ग्रेडियंट में आपको बता चुका हूँ फ्रेंड्स, यहाँ आपको डबल कलर का ऑप्शन मिलेगी। अगर यहाँ से आपको कोई भी चीज़ क्लियर नहीं दिख रही तो भी आप इसको एडिट कर सकते हैं। मैंने techno vedant को सिलेक्ट करा और यहाँ से मैंने इसके कलर को चेंज कर दिया। उसके बाद यहाँ ऑप्शन आती है प्रीव्यू की। आप चाहे इसे प्रीव्यू कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए आपको साइन अप करना पड़ेगा, आपके अकाउंट में ये लोगो सेव हो जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि हमने अपना लोगो क्रिएट कर लिया है तो आप डाउनलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ आपके पास तीन ऑप्शन आ रही है, फ्री, बेसिक और प्लस। इन दोनों में पैसे लगेंगे तो मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा। यहाँ पे लिखा है download a low resolution free logo. इतना भी लो नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगी 300 बाय 300 पिक्सल की। यहाँ पे आपको अपना ईमेल डालना चाहे तो आप फेसबुक, गूगल से भी लॉगिन कर सकते हैं। मैंने अपना ईमेल डाला और ईमेल डालने के बाद कभी भी आपको अपना ईमेल वाला पासवर्ड नहीं डालना, हमेशा कोई दूसरा पासवर्ड डाले।
उसके बाद साइन अप के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे मैंने आपको बताया था 300 बाय 300 पिक्सल का आपको यहाँ पे लोगो मिलेगा और नीचे आपको ये कह रहा है कि आप इसको शेयर करें, नहीं तो अपनी वेबसाइट के अंदर इनका लिंक ऐड करें। डाउनलोड एंड एग्री के ऊपर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा मेरा ये लोगो आप देखेंगे फ्री में क्रिएट हो गया। जिप फॉर्मेट में है, मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मेरे पास दो फॉर्मेट शो कर रहे हैं, PNG और JPG। और जैसे ही आप इस वेबसाइट के अंदर अकाउंट क्रिएट करेंगे तो फ्रेंड्स आपके पास एक ईमेल आएगा, यहाँ से आपने अपने अकाउंट को एक्टिवेट करना है। यहाँ पे हेयर लिखा हुआ है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आपका अकाउंट कंफर्म हो चुका है। अब आप जो भी लोगो क्रिएट करेंगे उसके अंदर आप उसे बहुत ही ईजिली सेव कर सकते हैं। आप सब जानते हैं मैं अपनी मेन वेबसाइट www.technovedant के अंदर कोर्सेज का फीचर ऐड कर चुका हूँ। आपने कोर्सेज के ऊपर क्लिक करना है और फ्रेंड्स यहाँ से आप उडीमी के फ्री कोर्सेज बहुत ही आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे कोर्सेज मैं ऐड कर चुका हूँ, एडोब फोटोशॉप, एडोब इलस्ट्रेटर जैसे और भी आपको कोर्सेज मिलेंगे। अगर आप देखेंगे यहाँ पे मैं अभी तक 725 कोर्स ऐड कर चुका हूँ। आपको यहाँ पे कैटेगरीज भी मिलेगी, डायरेक्ट आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं और जो कोर्स आपको पसंद आ रहा है आपने उसके ऊपर क्लिक करना है। ये कोर्स टिकटॉक से रिलेटेड है, जल्दी से जल्दी इसको ज्वाइन करें। यहाँ से पेज को नीचे करेंगे, गेट कूपन कोड के ऊपर आपने क्लिक करना है और ये सिर्फ 6 सेकंड का टाइमर है। उसके बाद यहाँ पे लिखा आएगा क्लिक here, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पे लिखा आएगा फ्री कोर्स लिंक और इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे डायरेक्ट आप उडीमी की वेबसाइट में आ जाएंगे और यहाँ से कोर्स को फ्री में एनरोल कर सकते हैं। अब मैं आपको दूसरी वेबसाइट बताऊंगा जहाँ से आप लोगो फ्री में क्रिएट कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात उसके अंदर कोई लिमिटेशंस नहीं है। आप अच्छी खासी क्वालिटी का लोगो फ्री में क्रिएट कर सकते हैं और प्राइसिंग की भी उसके अंदर कोई ऑप्शन नहीं है, टोटली वो फ्री है। आपको गूगल में जाना है, वहाँ पर लिखना है logo maker the होथ, आपने ये लिखना है और उसके बाद ये जो फर्स्ट लिंक देख रहे हैं इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, डायरेक्ट आप इस वेबसाइट में आ जाएंगे। इसका इंटरफेस थोड़ा अलग है, इसमें आपको कैटेगरीज वाली वो ऑप्शन नहीं मिलेगी जो भी मैंने आपको दिखाई थी। इसमें थोड़ी आपकी क्रिएटिविटी काम आएगी। पर इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है फ्रेंड्स, इसमें आप हाई रेजोल्यूशन के लोगों को बहुत ही आसानी से और बिल्कुल फ्री में सेव कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल रही है, ऊपर यहाँ पे आपको एक आइकन दिख रहा है और यहाँ पे टेक्स्ट दिख रहा है। और टेक्स्ट अगर आपने चेंज करना है फ्रेंड्स, यहाँ लिखा हुआ है ऐड टेक्स्ट, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप एक नया टेक्स्ट क्रिएट कर सकते हैं। अगर नहीं करना तो आप इसको यहाँ से डिलीट करें और उसके बाद जो ऑलरेडी ये टेक्स्ट है इसमें आपने डबल क्लिक करके कंट्रोल ए करना है और जो आप यहाँ पे लिखना चाहते हैं उसको आप लिख सकते हैं। मैं चाहता हूँ इसके फॉन्ट को मैं थोड़ा चेंज करूँ। यहाँ पे आप देखेंगे ए लिखा है और उसके आगे जैसे ही मैं पॉइंटर ले जाके क्लिक करता हूँ तो जिस फॉन्ट के ऊपर मैं अपने पॉइंटर को ले जा रहा हूँ आप देखेंगे वही फॉन्ट मेरा नीचे चेंज हो रहा है।
इसमें से आपको जो भी फॉन्ट पसंद आ रहा है आप उसको बहुत ही आसानी से एक सिंगल क्लिक में सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने इसके साइज़ को थोड़ा कम करना है तो जस्ट आपने इधर ड्रैग करना है और आप देखेंगे इस कॉर्नर से होल्ड करना है और इसको ड्रैग करके आप इसके साइज़ को थोड़ा कम कर देंगे। अब टेक्स्ट के कलर को चेंज करने के लिए फ्रेंड्स आपने पूरा सिलेक्ट करना है और ये कलर की ऑप्शन है, यहाँ से आप अपने कलर को चेंज कर सकते हैं। अगर आप बोल्ड करना चाहते हैं, इटैलिक करना चाहते हैं, इसको थोड़ा सा जूम करना चाहते हैं, जूम आउट करना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप इस सिंबल को चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप देखेंगे लेफ्ट साइड में ऑप्शन आ रही है ऐड सिंबल, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल मैं फिर से यहाँ से टेक्नोलॉजी को सिलेक्ट करूँगा और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी मुझे सिंबल या आइकन यहाँ से पसंद आ रहा है उस पर मैं डबल क्लिक करूँगा। आप देखेंगे मेरा आइकन यहाँ शो करने लग गया। प्रीवियस वाला जो मेरा आइकन था, सिंबल था, उसको मैं यहाँ से डिलीट करूँगा और यहाँ से मैं इसको ड्रैग करके होल्ड करूँगा और इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा कर दूँगा। इसमें भी सेम वही फंडा है, कलर यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, जो सा भी कलर आपको पसंद आ रहा है। थोड़ा सा जूम इन जूम आउट करना चाहते हैं उसके लिए आप प्लस माइनस को यूज़ करें। नीचे अगर आप शेप कोई देना चाहते हैं तो ऐड शेप में जाएं, उसके बाद आप कोई भी शेप यहाँ पे दे सकते हैं। अगर आप देना चाहते हैं तो इसको साइज़ को छोटा करें और उसके बीच में अगर आप कहीं ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। सेम वैसे ही कलर चेंज करने का फंडा है जो मैं अभी तक आपको बता चुका हूँ। अगर आपकी कोई ऑलरेडी इमेज है, आप हो सकता है अपनी फ़ोटो को ही यहाँ लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पे लिखा है अपलोड इमेज, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ से मैं अपनी इमेज को सिलेक्ट करूँगा तो आप देखेंगे डायरेक्ट मेरी यहाँ पे इमेज अपलोड हो गई है। और प्रीवियस जो हमने सिंबल सिलेक्ट करे थे मैं वो सारे यहाँ से डिलीट कर दूंगा। तो यहाँ से आप इसको होल्ड करके साइज़ को छोटा बड़ा कर सकते हैं, जिससे आपका एक अच्छा खासा लोगो क्रिएट हो जाएगा। यहाँ से बैकग्राउंड कलर की आपको ऑप्शन मिलती है, क्या आप अपना बैकग्राउंड कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो उसको बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे ही रहने दें। प्रीव्यू पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि इसका प्रीव्यू किस तरह का आएगा। उसके बाद ये ऑप्शन देगा कि आप इस डोमेन नेम को परचेज़ करना चाहते हैं, तो यहाँ से हमें ये ऑप्शन नहीं चाहिए, ऑलरेडी मैं इसे परचेज़ कर चुका हूँ, मैंने क्लोज़ कर दिया। और यहाँ आ रहा है सेव एंड डाउनलोड, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना पड़ेगा और सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे मेरा जो लोगो है मेरे ईमेल आईडी में सेंड कर दिया है। मैं अपना ईमेल आईडी आपको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे जिप फॉर्मेट में फाइल आ गई है और जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा यहाँ पर आप देखेंगे JPG, PNG और सबसे बड़ी बात इसने मुझे PDF file में भी दे दिया। अगर मैं किसी को प्रोजेक्ट सेंड कर रहा हूँ तो PDF file में सेंड करके दिखा सकता हूँ कि इस तरह का मैंने आपका लोगो डिज़ाइन करा है। और SVG format में भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। राइट क्लिक करके मैं इसका साइज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे 746 बाय 424 पिक्सल का आपको साइज़ मिल रहा है। और JPEG में भी देखेंगे फ्रेंड्स आपको सेम यही साइज़ मिल रहा है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर ज़रूर क्लिक करें।